Welcome student, मैं हूं Tande sir, Tande sir technical channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, Indo Tibetan border police force ministry of home affairs government of India के द्वारा आईटीबीपी की वैकेंसी जारी की गई है। इसमें आप देखेंगे तो ITBP pioneer constable recruitment 2024, जिसका क्वालिफिकेशन टेंथ और ITI Pass है और इसकी लास्ट डेट है दस नौ दो हज़ार चौबीस। डियर कैंडिडेट, इसमें Constable कारपेंटर मेल और Constable कारपेंटर फीमेल के लिए वैकेंसी जारी की गई है। Constable प्लम्बर के लिए भी जारी की गई है वैकेंसी। Constable प्लम्बर मेल के लिए भी जारी की गई है। Constable plumber, constable mason male के लिए जारी की गई है। Constable मेसन फीमेल के लिए, Constable इलेक्ट्रीशियन के लिए भी वैकेंसी जारी की गई है एंड Constable इलेक्ट्रीशियन मेल के लिए और Constable इलेक्ट्रीशियन फीमेल के लिए भी वैकेंसी जारी की गई है। कुल मिला के ये जो पोस्ट है वो टेक्निकल पोस्ट है और टेक्निकल पोस्ट समय समय पर आईटीबीपी के द्वारा भी वैकेंसी जारी की जाती है। चलिए, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ITI Pass किया हुआ है और वे कैंडिडेट यदि डिफेंस में जाना चाहते हैं तो आईटीबीपी की वैकेंसी भर सकते हैं और आईटीबीपी में जाने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं। Dear candidate, ITBP pioneer constable recruitment 2024 में Indo Tibetan border police force की ओर से ITI Pass candidate के लिए रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जिसमें ITBP pioneer constable recruitment, जिसमें ITI pass carpenter, plumber, mason, electrician trade के छात्र ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। और ITBP pioneer recruitment 2024 इसका ऑनलाइन फॉर्म बारह आठ दो हज़ार चौबीस से दस, इसमें इसकी जो लास्ट डेट है दस नौ दो हज़ार चौबीस तक भर सकते हैं। तो फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा बारह आठ से, लास्ट डेट है अगले महीने की दस तारीख तक। और डियर कैंडिडेट, जिन कैंडिडेट ने भी अभी आईटीआई कंप्लीट किया होगा वे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, बशर्त आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। रिक्रूटमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है Indo Tibetan border police ITBP जिसे कहा जाता है। पोस्ट है पायनियर Constable और एडवांटेजेस है ITBP constable recruitment. तो इस पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जो दिया हुआ है ये ITBP constable recruitment ही है। कुल मिला के ये टेक्निकल पोस्ट है और टेक्निकल Constable की वैकेंसी जारी की गई। टोटल वैकेंसी यदि देखोगे तो दो सौ दो पोस्ट है और ये टेक्निकल मतलब ITI Pass वाले कैंडिडेट के लिए सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसमें सैलरी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर हज़ार रुपये कुछ मिलेगा आपको लेवल थ्री का। Job location all over India होगा। कैटेगरी है ITBP constable दो हज़ार चौबीस नोटिफिकेशन है। ऑफिशियल वेबसाइट यदि आप देखना चाहें तो इसका रिक्रूटमेंट डॉट I T B P या फिर I T B P Police dot N I C dot in पर जाके आप विजिट कर सकते हैं। ठीक है, ITBP pioneer constable recruitment के लिए यदि हम देखें टोटल वैकेंसी तो Constable कारपेंटर के लिए इकहत्तर पोस्ट है, Constable प्लम्बर के लिए बावन पोस्ट है और Constable मेशन के लिए चौंसठ पोस्ट है और Constable इलेक्ट्रीशियन के लिए पंद्रह पोस्ट है। तो डियर कैंडिडेट, ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इलेक्ट्रीशियन से बहुत से कैंडिडेट ITI किए हुए हैं, फॉर्म भरना चाहें तो आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन इसके लिए एज का क्राइटेरिया होता है और क्वालिफिकेशन भी होता है। तो ITBP constable recruitment का जो क्वालिफिकेशन है इसमें देखेंगे Constable में, कारपेंटर में, तो कारपेंटर में आपका दसवीं पास होना चाहिए और ITI आपका कंप्लीट होना चाहिए कारपेंटर ट्रेड से। सेकेंड है Constable प्लम्बर में, तो इसमें आपका टेंथ पास होना चाहिए और ITI आपका पास होना चाहिए प्लम्बर ट्रेड से। और Constable मेशन की बात करें तो मेशन से आपका ITI कंप्लीट होना चाहिए, तो टेंथ प्लस प्लस ITI आपका मेसन ट्रेड से होना चाहिए। Constable इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो इसमें आपका टेंथ पास होना चाहिए और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से दो साल का जो है ITI आपका कंप्लीट होना चाहिए, चाहे वो एससीवीटी हो चाहे एनसीवीटी हो। एज का क्राइटेरिया सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एज बहुत कम दिया रहता है डिफेंस में। तो ITBP constable recruitment age limit है अठारह साल और मैक्सिमम एज लिमिट है तेईस साल। तो तेईस साल मैक्सिमम एज लिमिट है, इस चीज़ को याद रखेंगे आप। अब इसमें ITBP constable recruitment के सिलेक्शन की जो प्रोसेस होगी, सबसे पहले तो पीईटी टेस्ट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, आपको पता है रनिंग होती है। उसके बाद है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, पीएसटी भी होगा इसमें, फिर रिटन एग्जाम होगी, फिर ट्रेड टेस्ट होगा और फिर डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इस तरीके से आपको चार पांच चरण से गुजरना होगा, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होगा। Dear candidate, how to apply की बात करें तो how to apply में आप how to apply for Indo Tibetan border police, जिसे ITBP कहा जाता है, रिक्रूटमेंट 2024, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है recruitment dot I T B P police dot N I C dot in और इसमें register if you are new user, log in with your credential if already registered. यदि पहले से आपने रजिस्टर्ड है तो आपको जो लॉगिन आईडी पासवर्ड वगैरह वो आपके पास होगा। यदि कंप्लीट रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करते हैं तो आपको लॉगिन करना होगा और फिर फिल आउट फॉर्म करना होगा, फॉर्म को भरना होगा, इसमें डॉक्यूमेंट लगाएंगे, फोटोग्राफ, सिग्नेचर वगैरह आप उसको अपलोड करोगे। और उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस जो है सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, एससी एसटी कैंडिडेट फीमेल के लिए कोई फ़ीस नहीं होगी। और सबमिट द एप्लीकेशन फॉर्म होगा, take the print out submission from the future reference के लिए। तो आपको जब फॉर्म भरोगे तो आपको इसका प्रिंट आउट अपने पास ज़रूर रखना डियर कैंडिडेट। और दूसरी बात, आपको एक चीज़ याद रखना है कि आप जब फॉर्म भरते हैं तो डॉक्यूमेंट्स क्लियर अपलोड करेंगे आप।
ठीक है। इसके बाद डियर कैंडिडेट, यदि आपको फॉर्म भरते नहीं आता तो फिर आप निकटतम कैफ़े में जाएं और वहां से फॉर्म अप्लाई करें। ITBP constable pioneer recruitment 2024 की जो एप्लीकेशन फ़ीस है, जिसमें मैं बताना चाहूँगा जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट के लिए सौ रुपये है और SC, ST, ESM and female candidate के लिए आ, मतलब कोई फ़ीस नहीं लगेगी। तो यूआर कैटेगरी की भी यदि फीमेल है तो भी कोई फ़ीस नहीं लगेगा, एक चीज़ याद रखेंगे, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं है। ITBP constable pioneer recruitment 2024 की एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर दिखाया गया है, ये सौ रुपये है और एस सी एस टी को कोई फ़ीस नहीं लगेगी। इंपॉर्टेंट डेट्स यदि आप देखें तो इंपॉर्टेंट डेट्स इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की 12 अगस्त 2024 है और 12 अगस्त 2024 से स्टार्ट हो जाएंगे फॉर्म भरना और ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट है 10 सितंबर 2024। डियर कैंडिडेट, और डेट जो है अनाउंसमेंट ये समय समय पे किया जाएगा, इसकी पूरी डिटेल जानकारी हम आपको दे देंगे। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और फॉर्म भरने की भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से भी आप फॉर्म भर सकते हैं। तो ये जो लिंक है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो डियर कैंडिडेट, ये थी आईटीबीपी जो ITI Pass कैंडिडेट हैं, ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने ITI Pass किया हुआ है और ITI Pass में टेक्निकल पोस्ट में जाना चाहते हैं तो उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो डियर कैंडिडेट, ये थी मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।